नमस्ते फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने नए वीडियो में। तो आज मैं आप लोगों के साथ में बहुत ही सुंदर स्लीव का Design शेयर कर रही हूँ, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। जो लोग भी चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और भी नए वीडियो देखने के लिए नोटिफिकेशन ऑन ज़रूर करें। तो सबसे पहले देखिए यहाँ स्लीव की cutting मैं कर ली हूँ, अब इसके फिटिंग का निशान लगा ले रही हूँ। तो जितना आपका बॉडी का मेजरमेंट है उसी हिसाब से आपको cutting कर लेनी है बाजू की। तो यहाँ पे मैं जो मेरा मोहरी है, जो फिटिंग का निशान है मोहरी का साढ़े पाँच इंच है और प्लस उसमें टू इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का मैं यहाँ पे रखी हूँ। जितना आप ब्लाउज में मार्जिन रखे हैं उतना ही आपको स्लीव में भी मार्जिन रखना होता है। अगर डेढ़ इंच रखे हैं ब्लाउज में मार्जिन तो बाजू में भी डेढ़ इंच ही रखें, अगर दो इंच रखे हैं तो बाजू में भी दो इंच ही रखें। और इसकी जो लंबाई है मार्जिन के साथ में मैं साढ़े ग्यारह इंच रखी हूँ। जितना आपको फिटिंग के साथ पहनना है, यानी कि बनने के बाद जितना आपका लंबाई आता है उसमें plus one inch extra margin का ले लेंगे तो बन करके उतने ही पे वो आ जाएगा। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे निशान लगाई हूँ, ली हूँ और स्लीव की cutting पहले ही हो चुका है। अब देखिए यहाँ पे मेन कपड़ा ले लेना है, जो ब्लाउज का मेन कपड़ा है उसका, और उसका बॉर्डर का जो मेजरमेंट है वो मैं यहाँ पे देख ले रही हूँ। तो बॉर्डर जो इसका है वो पाँच इंच और तीन पॉइंट है, तो उसी के हिसाब से हमें यहाँ पे Design का निशान लगा लेना है। अब यहाँ पे लाइनिंग के कपड़े पे निशान लगेगा। तो ये देखिए नीचे से मैं पाँच इंच छोड़ रही हूँ। जो बॉर्डर था तो उसमें तीन पॉइंट जो और भी एक्स्ट्रा था तो उसको मार्जिन के में रखना है, इसीलिए मैं पाँच इंच पे यहाँ पे निशान लगा ले रही हूँ इस तरीके से लंबाई में। एक निशान और ऊपर से लगाना है दो इंच छोड़ करके, ये देखिए ऊपर से कंधे से शोल्डर से छोड़ेंगे दो इंच। अभी जो बीच का जो कपड़ा बचा है वो हम देख लेते हैं, तो यहाँ पे साढ़े चार इंच मेरा बचा हुआ है बीच में। अब उसको भी इस तरीके से हाफ में डिवाइड कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से मेजर टेप को रखेंगे फोल्ड करके तो हाफ इसका आ जाएगा। अब जो बीच का जो निशान लगा हुआ है ना उस पर हमें गहराई डेढ़ इंच का रखना है। आप चाहें तो वन इंच का भी रख सकते हैं। मैं यहाँ पे डेढ़ इंच गहराई रख रही हूँ और इस तरीके से निशान लगा लेना है। अब हमें इस तरीके से पत्ती का शेप देते हुए अच्छे से निशान लगा लेना है, गोलाई करते हुए। ये देखिए इसी तरीके से अच्छे से निशान लगा लेंगे। बनने के बाद ये Design बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है, आप ब्लाउज में बना सकते हैं। और जो भी इस तरीके का वीडियो देखना पसंद करते हैं प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल पे अगर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और भी नए वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ऑन ज़रूर करें। अब देखिए स्लीव की cutting हो चुकी है, जो Design है उसकी भी cutting हो चुकी है। अब हम मेन कपड़ा जो है उसको इस तरीके से फैला लेंगे और उसका जो सीधा वाला पार्ट है वो ऊपर रखेंगे और जो उल्टा पार्ट है उसको नीचे रखेंगे। तो सीधा वाला पार्ट ऊपर है और उसी के ऊपर जो लाइनिंग का कपड़ा है, यानी कि जो हम लाइनिंग पे स्लीव कट किए हैं और जो Design कट किए हैं उसी को इस तरीके से बिछा लेना है। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से हम बिछा लेंगे कपड़े को सेट करके।
और उसके बाद इस पर हम पिन लगा करके अटैच करेंगे ताकि सिलाई लगाते समय कपड़ा इधर उधर बिल्कुल भी ना सरके और बहुत ही आसानी से फिनिशिंग के साथ सिलाई लग करके कंप्लीट हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से कपड़े को सेट करके पिन लगा लेना है। अब ये जो इसमें पत्ती का शेप बना हुआ है ना राउंड में, तो उस पर हमें सिलाई लगा लेना है दो पॉइंट छोड़ते हुए। ये देखिए दो पॉइंट छोड़ देंगे कपड़े को, उसके बाद सिलाई लगाएंगे मार्जिन के लिए, नहीं तो अगर बिल्कुल किनारे पे सिलाई चला देंगे तो फिर वो बाद में सिलाई खुल जाएगा और फिर पूरा डिज़ाइन जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो ये देखिए एक पैर की मार्जिन यहाँ पे मैं छोड़ रही हूँ, यानी कि दो पॉइंट छोड़ देंगे, उसके बाद हम सिलाई लगाएंगे। तो पूरे राउंड पे इसी तरीके से सिलाई लगा लेना है। इस बात का ध्यान दें कि जब सिलाई लगाएं तो सिलाई के जो टाके हैं वो बारीक वाले ही रहें, यानी कि पक्के सिलाई लगाना है, कच्चा सिलाई बिल्कुल भी नहीं लगा लेना है। और इस तरीके से सिलाई लग करके कंप्लीट हो गया है। अब इसको हम कट कर लेंगे, जो बीच का कपड़ा है उसको मार्जिन रखते हुए कप कट कर लेना है। ये देखिए तो इस तरीके से पूरे राउंड में जो कपड़ा है उसको कट कर लेंगे। और उसके बाद हमें क्या करना है, पूरे राउंड में छोटे छोटे कट लगाने हैं। कट लगाना बहुत ज़रूरी है, इससे फिनिशिंग अच्छी आती है डिज़ाइन में। अगर आप कट नहीं लगाएंगे तो फिनिशिंग नहीं आएगी और पूरा डिज़ाइन जो है वो अच्छे से उभर करके नहीं दिखेगा। तो ये देखिए पूरे राउंड में मैं कट लगा ली हूँ। अब इस जो लाइनिंग वाला जो कपड़ा है इसको पकड़ना है और इस तरीके से अंदर कर देना है। बहुत ही आसानी से हो जाता है, कुछ भी इसमें दिक्कत नहीं आएगी। और ये देखिए उल्टे साइड इसको इस तरीके से लाते हुए हम अच्छे से फैला लेंगे। और ये देखिए इस तरीके से, अब ये देखिए कितने फिनिशिंग के साथ डिज़ाइन जो है वो खुल करके आया है। अब इस पे चाहें तो आप प्रेस लगा करके सेट कर सकते हैं। मैं इस पे एक सिलाई लगा दे रही हूँ बिल्कुल कॉर्नर पे अच्छे से सेट करते हुए। कच्ची सिलाई लगा लेना है, चाहे तो आप बाद में खोल भी सकते हैं, अगर चाहें तो पक्की सिलाई भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे पक्की सिलाई ही लगा ले रही हूँ। अब ये देखिए पूरे पे सिलाई लग करके कंप्लीट हो गया है। अब जो इसका मोहरी है उसमें अच्छी फिनिशिंग देखिए, अभी मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी। तो इस तरीके से उल्टे साइड से हमें थोड़े थोड़े से कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करते जाना है। ध्यान से देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से थोड़े थोड़े से कपड़े को फोल्ड कर लेना है और जो लाइनिंग वाला कपड़ा है उसको इस तरीके से उल्टा लाना है। और इस तरीके से लाते हुए इस तरीके से क्या होगा कि मोहरी पे हम सिलाई लगाएंगे तो अंदर की सिलाई लग जाएगा, जो गुम सिलाई होती है ना उस तरीके से लग जाएगी और फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छा आएगा। अब पूरे मोहरी पे हमें अच्छे से मार्जिन रखते हुए हाफ इंच का जो हम मार्जिन छोड़े थे तो उतना ही हाफ इंच मार्जिन लेते हुए पूरे मोहरी पे सीधी सिलाई लगा लेनी है। लाइनिंग वाले कपड़ा और मेन कपड़े पे ही सिलाई लगे, इस बात का ध्यान दे। पूरा जो बाजू अंदर गया है उसके कपड़े पे बिल्कुल भी सिलाई नहीं लगना चाहिए।
अब देखिए जितना भी थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा कपड़ा इसमें है तो उसको हम कट कर देंगे और इसमें दो तीन हम छोटे छोटे कट लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब इस तरीके से थोड़ा थोड़ा कपड़ा करके खींचेंगे तो अच्छे से ये पलट जाएगा। अभी देखिएगा पलटने के बाद ये पूरा फिनिशिंग के साथ और सीधा होकर के कैसे बहुत ही बारीकी के साथ और फिनिशिंग के साथ कंप्लीट हो जाता है बहुत ही आसानी से। और अलग से आपको पट्टी वगैरह कुछ भी अटैच करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए मोहरी भी बन करके कंप्लीट हो चुका है। अब इसके मोहरी पे हम एक सेट की सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा कपड़े को खींच करके सीधा करेंगे, सेट करेंगे तो अच्छे से ये सेट हो जाएगा। अब बाजू के मोहरी पे एक सीधी सिलाई लगा लेना है। मैं आपको बहुत ही आसान तरीका से बताती हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए और कोशिश करती हूँ कि समझाने का तरीका आप लोगों को पसंद आता होगा। कैसा लगता है आप लोगों को मेरा वीडियो ज़रूर बताया करें कमेंट करके, और कोई भी डाउट हो तो वो भी कमेंट में ज़रूर बताया करें। अब जितना भी ओपन साइड है उसको भी हम सिलाई लगा करके लाइनिंग के साथ मेन कपड़े को अटैच कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से सिलाई लगा करके पूरे मेन मेन कपड़े के साथ लाइनिंग के कपड़े को अटैच कर लेना है। उसके बाद जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट करके हटा देंगे। अब हमें क्या करना है, कॉन्ट्रास्ट कलर का कपड़ा लेना है। तो जो ब्लाउज का जो मेरा कपड़ा था उसमें गोल्डन कलर का और ब्लू कलर का है, नेवी ब्लू, तो मैं गोल्डन कलर का यहाँ पे कपड़ा ली हूँ जिसकी लंबाई साढ़े पाँच इंच है और चौड़ाई चार इंच है। तो इसी नाप से ले लेना है और उसके बाद इसी नाप से मैं लाइनिंग का भी कपड़ा ली हूँ और मेन कपड़े को सीधा रखना है, उसके ऊपर लाइनिंग का कपड़ा रखना है और उसके बाद इसके तीन भाग में तीन तरफ में हमें सिलाई लगा लेना है। एक पार्ट हमें खुला ही रखना है, इसको पलटेंगे। पलटने से पहले कॉर्नर को थोड़ा सा कट कर देंगे ताकि इसका कॉर्नर अच्छे से निकल जाए और किसी भी नुकीली चीज़ से इसके कॉर्नर को अच्छे से हम निकाल लेंगे। इससे हमें वो बनाना है जो कि हम डिज़ाइन में लगाएंगे। अब ये देखिए जो खुला वाला पार्ट है उसको भी हम इस तरीके से अंदर करते हुए सिलाई लगा करके और पैक कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से अंदर करके और सिलाई लगा करके इसको भी बंद कर लेना है।
अब इसको डबल में फोल्ड करेंगे और बीचों बीच सेंटर में निशान लगा लेंगे इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से हमें सेंटर में एक निशान लगा लेना है। अब उसके बाद इन निशान के पास ही इस तरीके से पकड़ना है। आप जहाँ से आपसे अगर प्लेट बनता है वहीं से बनाना शुरू करें। मैं नीचे से बनाना शुरू कर दे रही हूँ। और यदि एकदम छोटे छोटे बारीक बारीक इसमें प्लेट चुन्नट डालना शुरू करेंगे। ये देखिए इस तरीके से जितना बारीक हो सके उतना डालें और इसके बीच में सिलाई लगा देंगे। अच्छे से पकड़ के रखें और बीच में पक्के और अच्छे से मजबूती से सिलाई लगा देना है। तो ये देखिए दो तीन बार करके इस पर अच्छे से मजबूती के साथ हम सिलाई लगा देंगे। ये देखिए वो जो है हमारा बन करके तैयार हो चुका है। अब हम इसको स्लीव पे डिजाइन पे अटैच करेंगे। तो स्लीव ले लेना है और बिल्कुल जो डिजाइन जो बना हुआ है उसके बीचों बीच एकदम सेंटर में रखेंगे मिलाते हुए अच्छे से। अब इसको पिन लगा देंगे। ये देखिए अच्छे से सेट करके रख लेना है और इसके ऊपर पिन लगा देना है। पिन लगाने के बाद ही हम इस पर सिलाई लगाएंगे, नहीं तो इधर उधर खसक जाएगा तो फिर डिजाइन जो है वो देखने में ख़राब लगेगा। अब इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। आप चाहें तो ऐसे ही सिलाई लगा सकते हैं। मैं इस पर गोल्डन कलर का एक लेस अटैच कर ले रही हूँ, पतला वाला। आप चाहें तो ऐसे भी रख सकते हैं। तो मैं लेस के साथ ही पूरे राउंड में सिलाई लगा दूंगी, तो कि साथ के साथ लेस भी अटैच हो जाएगा और वो भी अटैच हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से लेस को अटैच कर लेना है। आप अपने पसंद से इस डिज़ाइन में कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं। चाहे तो लेस नहीं लगा सकते, चाहे तो लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से लेस भी अटैच हो चुका है। अब ये जो डिज़ाइन है वो बन करके कंप्लीट हो चुका है। अगर आप चाहें तो बो पे कोई बटन या लटकन लगा सकते हैं, मगर मैं इसी तरीके से सिंपल रख रही हूँ क्योंकि ये सामने से देखने में इसी तरीके से ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और कैसा लगा आप लोगों को वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे जो लोग भी नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ में। इसी तरीके का वीडियो मैं अपलोड करती हूँ तो आपको देखने को मिलेगा। Thank you so much video देखने के लिए धन्यवाद।